बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में और मैं हूँ सारी का सक्सेना कारिक्रम देख रहे हैं जानिए अपना राशिकल शुरुवात करते हैं आज के वैदिक पंचांग से आद दिना के 30 दिसंबर 2022 दिन शुक्रवार विक्रम संबद दो हजार उन्यासी सक्समवत उन्यसे चवाले शिशे रतू पॉश का महीना शुक्ल पक्ष की अश्टिमी दिति है जो आज 6 बचकर 33 बिनर तक रहेगी और उसके बाद 9 मी दिति लग जाएगी अब बात करते हैं उनकी जिनका है आज जनम दिन जिनका आज जनम दिन है उनको ह हमारे चैनल की तरफ से और हमारी तरफ से हार्दिक शुपकामना है अंक जोतिश के अंसार आपका मुलांक होता है तीन और ये ब्रस्पति का प्रतिदित्व करता है आप दार्शनिक सभों के होने के बावजूद एक विशेश प्रकार की इस्फूर्थी रखते हैं और आप अग्सर अवैस्थाओं के करान आप तनाव में रहते हैं और अनिशाशन प्री होने के करान कभी कभी आप ताना शाह भी बन जाते हैं शुब दिनांग है आप के लिए तीन बारा एकिस तीस सुब अंग है एक तीन छे साथ नौ शुब वर्श है दो हजार अठथाईस दो ह बजना बन सकती है दामपत्य जीवन में शुखद इस्तिती रहेगी घर परिवार में शुखकारी होंगे ये वर्श आपके लिए शुखद होगा किसी वशेश परिक्षा में आपको सफलता मिल सकती है नौकरी पेशा के लिए प्रतिभा के भल पर उत्तम सफलता का है आप अपने कुछ रुके हुए कारियों को पूरा कर सकेंगे और विक्रे हुए वैपारों को आप संभालने में आज आपको काफी समय लग जाएगा परिवार के सदस्वे के साथ आप समय निकाल सकते हैं आज आपको सिर दर्ध, बदंधर, ठकांदर्ध जैसी समस्या हो सकत और किसी बेवजह से आज आपको तनाव लेने से बचना होगा, अब बात करते हैं वरश राशी की, वरश राशी वालों के लिए आज का दिन किसी भी आवश्यकार को करने के लिए रहेगा, आपको अपने कारिछेत में अपने जूनियर से काम निकालने के लिए वाड़ी की समस्या हो सकती है, आपने यदि पहले अपने कामों को पूरा करने के लिए कुछ प्रयास किया है, तो वो आज कारे आपके पूरे हो सकते हैं, और किसी समस्या की समधान को आज आप असानी से निकाल लेंगे, अब बात करते हैं, हम अपनी आगली राशी की, यानि मिथुन मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन मिश्रित रूप से फलडायक देने वाला रहेगा, आप किसी बड़े लक्ष की प्राप्ती के लिए आपको कठोर मेहनत करनी होगी, और विध्यारतियों को अपने सिक्षा में आरी समस्याओं को गुरुजनों से बात करनी होगी आपको किसी समपती समधित विवाद से आज आपको चुप रहना होगा और आपको आज वरिष्ट सदस्यों की मदद से ही आज आपको समपती समस्या सुलस्ती होई दिखेगी, किसी आसपडोस में होने वाले व्याद विवाद से आपको बचना होगा, अब बात करते हैं हम क करक राशी की करक राशी वालों के लिए आज का दिन अन्कूल परणाम लेकर आएगा अपने आप अपने विश्वास से आगे बढ़ेंगे कारी छेत्र में यदि आपको कोई सुझाओ देगा तो उसकी पूरी बात का आप मान रखेंगे रुपा पैसे के लेन रेन को बहुत स तम रहेगा और आर्थिक मामले में आपको साधानी बरतनी होगी नहीं तो आपको समस्या हो सकती है धान को किसी गलत योजना में आज निवेश मत करे उससे आपको बचना होगा और स्वास से चल रही समस्या को नजर अंदाज बिलकुल मत करे भाई भहनों का सहीयोग और ननिहाल पक्ष के लोग आज आपसे मेल मिलाप करने आ सकते हैं बात करते हैं करनया राश्री की आज का दिन महत्पूर रहने वाला है नौकरी में कार्यत लोगों को आज किसी को बिना मांगे सलहा नहीं देनी है नहीं तो समस्या होगी नौकरी में प्रमोशन मिलेगा ए अब हम बात करते हैं तुला राशी के लिए आज का दिन अत्याधिक उर्जा उसे भरपूर रहेगा आप अपनी उर्जा को इधार उदर बैठ कर खाली समय व्यतीत करने से अच्छा है किसी कारी में लगाए तो आज आपको सफलता मिलेगी कुछ अपरी लोगों से दूरी बात करते हैं हम अपनी अगली राशी की यानि व्रष्चिक राशी की व्रष्चिक राशी वालों के लिए आज का दिन बाकी दिनों के तुल्ना में बहतर रहेगा माता पिता के साथ सौपे गए कारियों को नजर अंदाज ना करे उनको समय रहते ही पूर्ण कर ले अपने भविश की कोई श्योजनाओं पे बहुत विचार कर आज आप धन लगाएंगे और आज आपको किसी पुराने लेंदेन से को समय से निप्टाना होगा बात करते हैं अपनी अगली राशी की यानि धनू राशी की धनी राशी के लिए आज का दिन मेशित रूप से फलडायक द आज सेहत से जुड़ी समस्याओं को लेकर आज आप परिशान रहेंगे जिसके लिए आपको किसी डॉक्टरी परामर से भी सहता ले सकते हैं माता जी के ननिहाल पक्ष के लोगों से आज आपको मेल मिला आपको मौका मिलेगा और किसी घर की अतिति के आगमन से आज आज आ रहना होगा और खर्च आज आपके लिए समस्या बन सकते हैं प्रेम जीवर में जी रहें लोग साती एक के साथ लांग ड्राइब पर जा सकते हैं परिवार की जरूरतों का ध्यान रखे माता जी आज आपकी नराज हो सकती हैं और आवश्यक वस्तों की खरिदारी अगर करन नहीं रखना है नहीं तो आप किसी गलत काम को कर सकते हैं संतान पक्षकी और से आज आज आपको आर्तिक लाप मिलने की पूरी संभावना है आज आप अपने परिवार के किसी सदस के वहवार को लोगर थोड़ परिशान धेंगे क्योंकि उनका चिर्चुड़ा सभा में अच्छा धनलाब कमा सकते हैं यदि परिवार में किसी सदस्य को मास मजद्रा की आदत लग जाती तो उसे चुड़ाने की कोशिश करें नहीं तो भविश में उससे कोई बिमारी हो सकती है कारेचित में अपने मन में चल रही बातों को शेयर नहीं करना है और विद्यार इस बाक्स में जरूर लिख के बता सकते हैं ताकि हम उनको यहां पर बढ़ते देविश कर सकते हैं तो अब हमें दीजी इजाजत हमारे चैनल से जुड़ी रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको मिल सके समय से नोटिफिकेशन तो फिर मुलाकात होगी जानिये अपना राशी फलकार करम में तब तक ही आपका दिन शुब हो अपना ख्याल लखिएगा नमस्कार